हेलो बच्चों, आपका अपने Tutor Talk चैनल में स्वागत है। आज के वीडियो में हम class 11 Physics का जो चैप्टर है Laws of motion का इम्पोर्टेंट टॉपिक कर रहे हैं Connected Motion, जिसमें हम टेंशन और एक्सेलरेशन का जो फॉर्मूला होगा उसे डिराइव करेंगे। इसमें एक फ्रिक्शनलेस पुली होती है जिस पर एक इनएक्सटेंसिबल स्ट्रिंग लगाई होती है जो कि वेटलेस स्ट्रिंग है, और इसके एक कोने पर मास m1 और दूसरे कोने पर m2 मास लटकाया गया है, और जो m1 है वह ग्रेटर है m2 से। कहने का मतलब m1 की वैल्यू m2 से ज़्यादा है। और स्टार्ट करने से पहले हम लिख लेंगे consider two bodies of masses m1 m2, m1 m1 और m2 दो मासेस है, tied at the end of inextensible string, string के साथ टाइड किए गए हैं, which passes over a light and frictionless pulley. और ये जो रस्सी है ये इस फ्रिक्शनलेस पुली, गोल घूमने वाली जो फ्रिक्शनलेस पुली है उस पर से गुजर रही है और m1 m2 से बड़ा है। नेक्स्ट हम ऑन हैवियर बॉडी देखें, यानी कि m1 की तरफ देखें तो यहाँ पर डिफरेंट फोर्सेस एक्ट कर रही हैं। एक तो उसका वेट जो कि है m1g, जो वेट का फार्मूला क्या होता है, mass multiply acceleration due to gravity mg। एक तो इस पर जो नीचे की तरफ खींचा जा रहा है mg, और एक ऊपर की तरफ जो रस्सी की टेंशन है उसे T से डिनोट किया गया है। लेकिन इसका जो मूवमेंट कहाँ हो रहा है, डाउनवर्ड हो रहा है। आप ध्यान से समझें, ऊपर की तरफ जो फोर्स लग रही है वह टेंशन, डाउनवर्ड फोर्स लग रही है mg। जीत कौन रहा है, mg जीत रहा है, यानी कि डाउनवर्ड फोर्स जा रही है, नेट फोर्स डाउनवर्ड है। तो हम बड़ी वैल्यू में से छोटी वैल्यू लेस करेंगे नेट फोर्स निकालने के लिए। mg जो कि है m1g minus T, और ये नेट फोर्स आएगा जिसे हम F से लिखते हैं। और फोर्स का फार्मूला क्या होता है, mass multiply acceleration, m1a। जो नेट फोर्स है जिसे हम F से लिख सकते हैं उसका फार्मूला क्या होता है, मास मल्टीप्लाई एक्सेलरेशन। ये तो हो गया हैवियर बॉडी का, क्योंकि डाउनवर्ड है तो mg को हमने बड़ी वैल्यू माना है। अगर हम लाइटर वेट की तरफ जाते हैं तो ऑन द लाइटर बॉडी यानी कि m2, अब m2 का मास क्या है, ये रस्सी जो है इधर से नीचे आ रही है, इधर से ऊपर जा रही है। इस पर भी दो फोर्स काम कर रही हैं, mg उसका वेट नीचे की तरफ खींच रहा है और जो टेंशन है रस्से की वो ऊपर की तरफ खींच रही है उसको। लेकिन जीत कौन रहा है, टेंशन जीत रही है, यानी कि उस टेंशन में पावर ज़्यादा है, टेंशन की वैल्यू क्या होगी, ज़्यादा होगी। इस बार हम लिखेंगे टी माइनस एम जी। इस केस में हमने mg को आगे लिखा था क्योंकि नीचे की तरफ आ रही है, mg जीत रहा है। इस बार ऊपर की तरफ खींचा जा रहा है, T की वैल्यू ज़्यादा है, तो आप लिखेंगे T minus M two जी, जो कि इक्वल होगा नेट फोर्स के मास मल्टीप्लाई एक्सेलरेशन। मास कौन सा है यहाँ पर एम टू। तो इनको अगर हम इक्वेशन का नाम दे लें, इसे हमने दे लिया इक्वेशन नंबर वन और इसको दे लेते हैं इक्वेशन नंबर टू। अगर हम इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू को ऐड करें, एडिंग वन एंड टू, ठीक है, आप ध्यान से समझना, राइट हैंड साइड अलग से ऐड करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड अलग से। तो लेफ्ट हैंड साइड पे टी नेगेटिव है, एक टी है पॉजिटिव, तो ये तो आपस में हो जाएंगे कैंसिल, क्योंकि माइनस टी और प्लस टी क्या होगा जीरो। हाँ, एम वन जी और एम टू जी दोनों को अगर हम ऐड करेंगे तो एक आएगा एम वन जी, यहाँ पर माइनस का है, माइनस एम टू जी, ये आपस में कैंसिल नहीं हो सकते क्योंकि दोनों की वैल्यू अलग है, यहाँ पर एम वन है, यहाँ पर एम टू है। टी के साथ वन टू नहीं डाला गया था और साइन अपोजिट थे, इसलिए ये आपस में हो गए कैंसिल। इसी तरह से इन दोनों को जब प्लस करेंगे तो यहाँ पर आएगा M one A plus M two A, और यहाँ से अगर हम कॉमन लें तो यहाँ से जी कॉमन आ रहा है और इस साइड से ए कॉमन आ जाएगा। तो इसको लिख सकते हैं हम M one minus M two G की वैल्यू सेम है कॉमन, इधर ए की वैल्यू सेम है तो M one plus M two और ए। हम किसकी derivation कर रहे हैं, एक्सेलरेशन की, जो सिस्टम में है हो रहा है। तो एक्सेलरेशन की वैल्यू निकालनी है तो उसे अकेला करना पड़ेगा, तो ये ब्रैकेट इसके नीचे आ जाएगी, तो यहाँ से एक्सेलरेशन की वैल्यू निकल आएगी इसके नीचे M one minus M two, बाहर जी है, अपॉन में आ जाएगा M one plus M two. Clear हो गया। हमने ये जो ब्रैकेट थी इसके नीचे इसको लिख दिया और एक्सेलरेशन की वैल्यू ड्राइव हो गई, यहाँ एक्सेलरेशन का फार्मूला ड्राइव हो गया। अब नेक्स्ट हम इन दोनों इक्वेशन को करेंगे आपस में डिवाइड। तो यहाँ पर हमने लिख लिया डिवाइडिंग वन बाय टू, कहने का मतलब इसको हम लिखेंगे ऊपर और इसको लिखेंगे अपॉन में। किस तरह से लिखेंगे, जैसे M one G minus T equal है एम वन ए, इसको लिख लिया ऊपर और अपॉन लिखेंगे ये वाली वैल्यू। कहने का मतलब कुछ इस तरह से लाइन डालकर T minus M two G और इसके अपॉन लिखेंगे एम टू ए।
तो यहाँ पर देखें तो ये ए के साथ ए की वैल्यू तो हो जाएगी कैंसिल, अकेला क्या बचा M one upon M two. तो ये एम टू इधर क्रॉस मल्टीप्लाई होगा और एम वन इस तरफ क्रॉस मल्टीप्लाई होगा। तो पहले एम टू को अगर हम क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो क्या आएगा, पहले ये जो एम टू है इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, M one M two G आ गया माइनस, अब ये एम टू टी के साथ भी मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पर आ जाएगा टी एम टू इक्वल। अब ये इधर मल्टीप्लाई होंगे एम वन के साथ, पहले एम वन टी के साथ होगा तो आ जाएगा टी एम वन, फिर माइनस है, फिर आ जाएगा M one M two, M one M two और आ गया यहाँ पर जी। अब ये जी वाली वैल्यू एक तरफ, टी वाली वैल्यू अगर हम एक तरफ करें तो क्या सिचुएशन बनती है, तो ध्यान से देखें M one M two G, ये वैल्यू तो पहले से इधर थी, उधर से नेगेटिव साइन वाला जो M one M two G है इधर लेकर आएंगे तो हो जाएगा plus M one M two G equal, यहाँ पर टेंशन की वैल्यू एक तरफ करनी है, टी एम वन पहले से है, ये उधर आएगा तो हो जाएगा प्लस टी एम टू, ये वाली वैल्यू इधर आकर प्लस की हो गई। तो इसको अगर हम यहाँ पर करते हैं तो ये जो M one M two G और ये M one M two G G ये सेम वैल्यू है, तो हम आगे टू लगा सकते हैं क्योंकि ये टू टाइम वैल्यू आ रही है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे two M one M two G और इक्वल में यहाँ से टी कॉमन ले सकते हैं तो आ जाएगी value M one plus M two. तो टी की वैल्यू निकालनी हमने टेंशन की, तो ये जो ब्रैकेट है इधर अपॉन में कर देंगे, यानी कि टी लिख दिया और ये ब्रैकेट इसके नीचे two M one M two G upon में आ गया M one plus M two. तो इस तरह से एक्सेलरेशन की वैल्यू यहाँ पर ड्राइव हो गई है, ये जो वैल्यू थी ये एक्सेलरेशन का फॉर्मूला ड्राइव हो गया और यहाँ पर टेंशन का फॉर्मूला ड्राइव हो चुका है Connected Motion में। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.